Hello friend, welcome back to our YouTube channel. तो आज की वीडियो में हमारा जो टॉपिक है वो आग fire को लेकर के है, जो कि आपकी आईटीआई इलेक्ट्रिशियन थ्योरी में भी एक टॉपिक है और लगभग हर प्रकार के, चाहे वो आईटीआई से रिलेटेड कॉम्पिटेटिव एग्जाम हो या फिर अदर किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम, चाहे SSC, Railway, कहीं से भी आ, आग से एक क्वेश्चन बन जाता है। तो आज की वीडियो में जो आग एक fire टॉपिक है, इसके बारे में हम आपको टोटल फुल इन्फॉर्मेशन देते हैं। फिजिक्स के टॉपिक की कैटेगरी में ये आता है। तो आज की वीडियो में हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम जानते हैं कि आग जलती कैसे है, आग के लिए इम्पोर्टेंट कारक क्या है। तो ये ट्रायंगल बना हुआ है, यही बीच में जो है आग है। यदि ट्रायंगल पूरा कंप्लीट हो जाता है, क्लोज्ड हो जाता है, तो मीन्स आग जल जाएगी। इसमें हमने ट्रायंगल की एक साइड को ईंधन से डिनोट किया है, दूसरी साइड को ऊष्मा से एंड तीसरी साइड को ऑक्सीजन से। मीन्स आग जो है वो तीन कारकों के उपस्थिति के या उनकी मौजूदगी में ही जल सकती है। यदि इन तीन कारकों में से कोई एक कारक उपस्थित नहीं रहेगा तो आग नहीं जल सकती है। तो कॉम्पिटिटिव एग्जाम में एक क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि निम्न में से कौन सा कारक आग के जलने में सहायक नहीं है। आपको ऑप्शन में दे दिया जाए ईंधन, ऊष्मा, ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड, तो आपका आंसर जरूर क्या रहेगा, कार्बन डाइऑक्साइड, क्योंकि ईंधन, ऊष्मा और ऑक्सीजन ये तीन वो कारक हैं जो आग के जलने में सहायक हैं। तो आपको याद रखना है, यदि आग कहीं जलती है तो ये तीन कारक जरूर मौजूद होंगे वहां पर, ऑक्सीजन, ऊष्मा और ईंधन, तभी आग जल सकती है। एग्जाम में टिपिकल बनाने के लिए जो क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं वो ये जो तीन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो ये हैं, जिसके बारे में भी हम आपको बताने वाले हैं। आग के लिए इंपॉर्टेंट कारक हैं आपके ऑक्सीजन, ईंधमा, ईंधन और ऊष्मा। लेकिन जब आग जल रही हो और उसको रोकना हो तो इन तीनों में से किसी एक कारक को यदि हम हटा दें तो ये जो ट्रायंगल ये ओपन हो जाएगा और आग बुझ जाएगी। तो इसीलिए तीन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बने हैं कि ऑक्सीजन को रोकने की प्रक्रिया क्या कहलाती है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। UPPCL, UPRVUNL, other technical exam and non technical exam सभी में ऐसे क्वेश्चन आते हैं। सो आपको ये तीन क्वेश्चन जरूर लर्न कर लेना है और मैं आपको इतने अच्छे तरीके से समझा दूंगा कि आपको राइट करने की जरूरत नहीं है, फिर भी एक नोट्स में ये तीन क्वेश्चन लर्न कर लीजिए, राइट कर लीजिएगा। तो आग जब जलती है तो उस टाइम ऑक्सीजन को रोकने की प्रक्रिया क्या कहलाती है, स्मूथनिंग। आग के जलने समय ऑक्सीजन को रोकने की प्रक्रिया स्मूथनिंग। सेकेंड क्वेश्चन है ऊष्मा को समाप्त करने की प्रक्रिया। आग जब जलती है तो आपको पता होगा टेम्परेचर काफ़ी हाई होता है, उस टाइम पे आग के जलते टाइम टेम्परेचर को कम करने मतलब ऊष्मा को समाप्त करने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं हम, कूलिंग। ठीक है, इसी तरीके से ईंधन को हटाने की प्रक्रिया क्या कहलाती है, स्टार्विंग। ईंधन को हटाने की प्रक्रिया स्टार्विंग। सपोज कहीं आग लग गई है, वहां पर ईंधन को हटाना, जैसे सपोज कोयले में आग लगी है और कोयले में यदि आप ईंधन, कोयले जो जल रहा है कोयला और आसपास में और भी कोयला पड़ा है उसको हटा रहे हैं, तो इसका मतलब क्या है, आप स्टार्विंग कर रहे हैं। उसको एक टेक्निकल प्रोसेस टर्म्स में क्या कहा जाता है, स्टार्विंग। तो आपको ये तीन चीज याद रखना है, ऑक्सीजन को रोकने की प्रक्रिया स्मूथनिंग, ऊष्मा को समाप्त करने की प्रक्रिया कूलिंग एंड ईंधन को समाप्त करने की प्रक्रिया स्टार्विंग। अब हम बात करते हैं आग के प्रकार को लेकर के कि आग कितने प्रकार की होती है। जनरली आप आग को चार कैटेगरी में बांटते हैं, class A, class B, class C, class D. लेकिन अगर इसको और ज़्यादा एक्सप्लोर करें तो आपकी दो कैटेगरी और आ जाते हैं, class F and class K. तो आज हम इन सभी कैटेगरी के बारे में बात करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं आग के क्लास ए प्रकार की कैटेगरी के बारे में। तो ये क्लास ए में आग वो आग आती है जो ज्वलनशील ठोस पदार्थों में लगती है। यहाँ पर ज्वलनशील इसलिए आया क्योंकि ठोस पदार्थ तो कई होते हैं, लेकिन जो ज्वलनशील है उन्हीं में लगेगी। एग्जाम्पल के लिए कागज, लकड़ी, कपड़ा और जूट। तो क्लास ए प्रकार की आग ज्वलनशील ठोस पदार्थों में लगती है। एग्जाम्पल के लिए लिखे हैं कागज, लकड़ी, लकड़ी लिखा ना, लड़की तो नहीं लिखा, ठीक है, तो लकड़ी, कपड़ा, जूट आदि। उपाय, इसको बुझाने के लिए आप नॉर्मली वाटर का यूज कर सकते हो। अब सेकंड आता है क्लास बी प्रकार की आग। तो क्लास बी प्रकार की आग में ज्वलनशील द्रव पदार्थों में लगने वाली आग क्लास बी प्रकार की आग में आती है। इसमें पेट्रोल, डीजल, केरोसिन मतलब मिट्टी का तेल, ये क्लास बी प्रकार की आग में आती है। इसको बुझाने के लिए फोम मतलब झाग, C C L four carbon tetrachloride जो सूखा पाउडर होता है उसका यूज करते हैं। कार्बन डाइऑक्साइड गैस, इन सभी के द्वारा हम क्लास बी प्रकार की आग को बुझा सकते हैं। इसमें इंपॉर्टेंट टर्म्स में लिखा है कि किचन तेल इसमें नहीं है। क्यों? क्योंकि किचन तेल भी एक क्या है, लिक्विड है, लेकिन यह ज्वलनशील नहीं है। जब इसको बहुत ज़्यादा टेम्परेचर तक हीट किया जाता है तब ये जलता है, नॉर्मली ये किचन तेल नहीं जलता है, जिस कारण हमने किचन तेल को क्लास बी प्रकार की आग में नहीं रखा जाता है, किचन तेल को क्लास एफ प्रकार की आग, अ, कैटेगरी में रखा जाता है। अब हम बात करते हैं क्लास सी प्रकार की आग में। तो क्लास सी प्रकार की आग जो है वो ज्वलनशील गैस पदार्थों में लगती है। एग्जाम्पल के लिए कौन कौन सी ज्वलनशील गैसीय पदार्थ हुए? LPG, CNG, hydrogen gas. LPG का फुल फॉर्म आप लर्न कर लीजिएगा, याद रखिए, लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस। बहुत सारे स्टूडेंट एलपीजी का मीन्स लिक्विड पेट्रोलियम गैस जानते हैं, वो रॉन्ग है। आपको लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस इसका फुल फॉर्म होता है। सीएनजी का compressed natural gas and hydrogen gas जो गुब्बारों में भरी जाती है, हीलियम गैस वो। अब है उपाय, सूखा पाउडर चूर्ण, विद्युत, सूखा पाउडर चूर्ण के द्वारा आप क्लास सी प्रकार की आग को बुझा सकते हैं। बाकी जो इन डिफरेंट कैटेगरी के आग को बुझाने के लिए जो अग्निशामक होते हैं, fire एक्सटिंग्विशर, उनका भी अपना एक क्लैरिफिकेशन होता है, उनका भी एक टाइप्स होते हैं, वो भी हम आपको नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे। अब हमने यहाँ पे इंपॉर्टेंट टर्म्स में लिखा है विद्युत तार। देखिए कई जगह पे ये डाउट रहता है कि जो इलेक्ट विद्युत तारों में लगी आग किस कैटेगरी या किस टाइप ऑफ fire में आती है। तो ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड के अनुसार क्लास सी प्रकार की आग में आती है विद्युत तारों में लगी आग, लेकिन निमी पैटर्न के अनुसार जो विद्युत तार है उनमें लगी आग क्लास डी प्रकार की आग में, क्लास डी प्रकार की आग में आती है, वो कैसे, वो हम आपको बता रहे हैं आगे। सर्वाधिक खतरनाक आग क्लास सी प्रकार की आग, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्वेश्चन पूछ लिया था निम्न में से किस प्रकार की आग सबसे खतरनाक मानी जाती है, class A, class B, class C, class D. तो आपको लर्न याद होना चाहिए, पता होना चाहिए क्लास सी प्रकार की आग सबसे खतरनाक आग मानी जाती है। क्यों? क्योंकि ये ज्वलनशील गैसीय पदार्थों में लगती है और गैसीय पदार्थ की आपको अवस्था पता हो, ये अनकंट्रोल्ड होती है, इसको आसानी से नियंत्रित नहीं किया जा सकता। अब हम बात करते हैं क्लास डी प्रकार की आग में, तो धात्विक पदार्थों में लगने वाली आग क्लास डी प्रकार की आग में आती है, जैसे सोडियम, तांबा, पीतल, ये धात्विक पदार्थ हैं जिनमें लगी आग क्लास डी प्रकार। अब आपको पता हो हमने यहाँ पे लिखा है विद्युत तार। विद्युत तार किससे बने होते हैं? जनरली या तो एल्यूमिनियम से बने रहते हैं या फिर कॉपर से बने रहते हैं। तो ये जो दो प्रकार, दो मतलब दो धातुएं तो हुई ना जिससे विद्युत तार बनते हैं, तो ऑब्वियसली जो विद्युत तारों में लगी आग क्लास डी प्रकार की आग में आएगी और इसमें लिखा भी निमी पैटर्न के अनुसार ही आती है। आपको एग्जाम में देखना है, कभी एग्जाम में यदि ऐसा पूछ लिया कि बी आई एस के अनुसार विद्युत तारों में लगी आग किस कैटेगरी में आती है, तो आपको क्लास सी लगाना है। और यदि ऐसा आ जाए कि निमी के अनुसार, निमी पैटर्न के अनुसार विद्युत तारों में लगी आग किस कैटेगरी में आती है, तो आप क्लास डी लगाएंगे। ओके, इसको उपाय क्या है, एक स्पेशल चूर्ण होता है, हेलोन और कार्बन टेट्राक्लोराइड इस टाइप से वो होते हैं पाउडर, जिसके द्वारा क्लास डी प्रकार की आग को हम बुझा सकते हैं। क्लास एफ प्रकार की आग किचन तेल, पता है यहाँ पे हमने लिखा है किचन तेल इसमें नहीं आती है क्लास बी में, ज्वलनशील द्रव पदार्थ में, तो मतलब क्लास एफ में किचन तेल से लगी आग आती है। एंड क्लास के प्रकार की आग में वनस्पति तेल हुआ, बसा हुआ पशु तेल हुआ, इन सब में लगने वाली आग क्लास के की कैटेगरी में आ जाती है। तो इस टाइप से फ्रेंड्स आपका ये पूरा आग का टॉपिक था, जिसमें आपको मतलब नॉलेज हुई कि आग को जलने के लिए तीन इंपॉर्टेंट कारक ईंधन, ऊष्मा, ऑक्सीजन, इनको रोकने की प्रक्रिया, ऑक्सीजन को रोकने की प्रक्रिया स्मूथनिंग, ऊष्मा को समाप्त करने की प्रक्रिया कूलिंग एंड ईंधन को हटाने की प्रक्रिया स्टार्विंग। स्टार्विंग मीन्स होता है भूखा, जब आपको है ना, तो इस टाइप से आपको लर्न करना है। ईंधन को हटाने की प्रक्रिया स्टार्विंग। ये क्लासिफिकेशन किया गया आपका class A, class B, class C, class D. आप चाहे तो स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, है ना। तो इस टाइप से आपको हमें लगता है लर्न हो गया होगा। और भी जो आपके मन में डाउट हो वो आप पूछ सकते हैं। लाइव क्लास अब इसलिए नहीं ले रहा हूँ क्योंकि वीडियो क्वालिटी खराब आती है। सो जो भी आपके और डाउट हो आप कमेंट्स बॉक्स में पूछ सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।